हेलो दोस्तो मेरे नाम है मुहित और आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट हेर ट्रांस्प्राइट नोबक्वास ओनली ग्यान चेरल दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक ऐसे पेशेंट के बारे में जिन्हों का की ग्रेट 7 हो गया था और दूसरे बड़े-बड़े क्लिनिक्स ने उन्हें मना कर दिया था कि अपना हेर ट्रांस्प्राइट मत करवाईए सक्सेस्फुल बिल्कुल भी नहीं होगा लेकिन उसके 4 साल बाद ये मिलते हैं इस क्लिनिक से जिसके बारे में आप लोग को बताने वाला हूँ और यहाँ पर इन्हों ने डॉक्टर लोगों ने इन्हों को बताया कि उन्हों का हेड ट्रांस्प्लांट हो सकता है और समझाया कि किस तरीके से हेड ट्रांस्प्लांट हो सकता है और FUE टेक्निक से ही इन्हों का हेड ट्रांस्प्लांट हो सकता है जबकि FUT से इन्हों ने पत लिकेस के लिकेस के अंदर यहाँ पर आपका हेड़ ट्रांस्पांड हंडर परसेंट हो जाएगा जोकि लोगों को उम्मीद तो रहती है कि बाल आ जाए कैसे भी आ जाए बंदा एक बास इसके बाल चले तो वो इस फिराक में लगा रहता है कि कैसे न कैसे करके उसके बाल आ तो grade 7 का baal less है इनों का अब इनके बारे मैं बताता हूं कि इनों का किस तरीके से planning हुई किस तरीके से surgery के बाद इनों कैसा feel हो रहा था आसे चार महीने पहले इनोंने वीडियो बनाईती वो वाली और आज चार महीने बाद इनों के कितने बाल आए हैं या इस से वहले की वी पे ट्रांस्प्लांट फेल हो गया अरे इसका तो रिजल्ट नहीं आया बेकार हुआ है यह मत देखना आप देखना चार महिने के साफ से इनों को कितने बाल आ गये हैं तो दोस्तों पहली फोटोग्राफ आप जो देख पा रहे हैं इसके अंदर इसके अंदर मार्किंग की ग पता लगता है कि कहां पर कितने ग्राफ लगाने हैं तो इनों का रिजल्ट किस तरीके का आएगा या फिर आपका डोनर एरिया कितना है वहां से कितने ग्राफ लिए जा सकते हैं यह सब बाते देखकर यह मार्किंग की जाती है इनों का जो है बालने से यह काफी बड़ा है grade 7, बहुत बड़ा माना जाता है, लगबख सबसे बड़ा, इससे उपपर 8 ही होता है, जहाँ पर की कोई चांसे नहीं होता है, ट्रांस्प्लांट होने का, इन्हों का case भी लगबख, ऐसा ही है, जब बहुत बड़े वड़े क्लिनिक बना कर रहे हैं, तो ऐसा ही होगा, HD, HD का मतलब High Density, आगे सबसे आगे लिखा है, मतलब कि यहाँ पर High Density दी जाएगी, जब कोई सामने से देखे, तो बालों के अंदर से आर पार होते वे ना दिखे, आगे से आर पार ना दिखे, और गंजापन ना दिखे, मतलब Unnatural ना दिखे, इस वज़े से यहाँ पर HD ने दी जा सके, अगर जो ने यहाँ पर, और यहाँ पर High Density दे दी गई, तो पीछे के लिए पूरा एरिया खाली पड़ जाएगा, और यहाँ पर कभी भी बाल नहीं आएगे, ठीक है, अब आप देखे, फ्रेंट से आप देखोगे, आप इन्हों की Hair Line जो डिजाइन की ग आएगा, करेक्ट, अब पीछे भी देखोगे, आप देख सकते, Low Density के मार्किंग, हो गई, खतम, अब पीछे, एक और चीज, आप इन्हों के बाल कट चुके हैं, पीछे आप देखोगे, चौक और चौक और बॉक्स क्या बनाए हुए हैं, यह भी दोस्तों मार्किंग है, यह मार्किंग है, इस मार्किंग को इसलिए बनाए जाता है, ताकि आपको पता लग जाए किस बॉक्स के अंदर से कितने ग्राफ्ट निकालने हैं, ताकि वो आपके सर के अंदर अच्छे से पूरे फिट बैट सके, जब तक एक बॉक्स के अंदर से उतने ग्राफ्ट नही निकल जाते तब तक यह उस box को नहीं छोड़ते हैं इसको box को अंदर से जो graph निकलेंगे वो जो है पूरे के पूरे आप देखो से जोन के अंदर ही line बनाए गई है मतलब कि यह जो graph लगाए जाएंगे सरके अंदर यह कभी fall नहीं होने वाले हैं DST की वज़े से तो तो यह marking clear हो जाती है अब हम चलते हैं थोड़ा आगे अब मैं आप सब लोगों को बताता हूं जिस राजस्थान कोटा से आये हैं मैं इनसे आप लोगों को मिलवाता हूं इनसे बात करते हैं और देखते हैं कि इन्हों की क्या feeling है hair transplant होने के बाद और फिर बाद ले चलूँगा मैं आप सब लोगों को मिलवाने के लिए जब इन्हों को चार महीने complete हो चुके हैं आपको दिखाया तो उन्होंने मुझे मना कर दिया था जबकि वो तो स्टेचिंग माला कर रहते हैं तिर भी उन्होंने मुझे मना कर दिया था कि यह स्टेचिंग माला भी आपके हुएगा नहीं आप जो विक वाला सिस्टम तर रहने हैं तो मैंने नहीं करवाया अफिर ए तो बहुत अच्छा रिजिन को ने रहा है आपने जी आसार थैंकि यू सो मच अफिलम जी अफिलम जी मुझे आप इप पताएए डूडिंग सजुरी आपको कैसा रहा है कैसा एंविर्मेंट रहा है हमारा यहापर आपको कैसा लगा बहुत बढ़ी आसार बहुत बहुत अच्छा है कैसा आपका एक्सपिरियंस रहाज पेन आपको कितना रहा है यह सब मुश्टी जोदा तक प्लाइंट यही जानना चातेगी पेन कितना होता है एक्सप्जी सब्ड़ा बहुत होता हूँ लेकिन कोई इसा नहीं हो यह सेन ना हो और आपने जो है हर दो मिनट में केक्निट में मेरे को मुषते रहा है कितना पहन हो रहा है स Yamada टो लग निढ़ा में कि अप फेले मेरे से उच्छे आपने कितना पेन हरा है, यहां है, ही यहां पेन है यहां पेन है गर जरा सभी पेन कहीं लगा तह अपने मेरे बों, ज़र मेरे काम किया है यो इतना ज़ादा कोई में से पेम नहीं हुआ भगता है जो है सब्सक्राइब तो यह हमारे असलम जी है जो अपने फ्रेंड का हरी ट्रांस्पांट देखने के बाद हमारे पास मुशली आए तो यह बहुत बढ़ी बात होती है अगर आपके रेफरेंस से आ रहे हो तो बहुत बड़ा अचीव्मेंट होता है आपके लिए तो यह अस हुए है की हेल ट्रांस्पांट की सर्जरी दिखाता हूं कि हे ट्रांस्पांट की बेसिकली सजरी हुई कैसे लेशली तलुरीरा हमने coverage कर आये पुरा आगे mostly जो ही front पार्ट है इतना पार्ट हमने high dense pack कर रहा है इसके पार तीछे हम medium density में गये हैं जिसमें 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 अमने mostly beard के बाल लगाए है अब देख सब्के 5 बाल क्राउं में अमने इसलिए लगाए है क्यूंकि असलम साब के जो भी ग्राफ थे, वो तीन से चार वाले थे, तो इंशालला की बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है, असलम साब का, और यह बहुत खुश होने वाले है, और इनकी जो एज है, अब भी क्या कॉर्ड इंकम से पांस से दस साल यह पीछे जाने वाले है, जो असलम साब को देखने के बाद, इनका पहले डर था की, पहले पहले असलम साब की मौरा बना आके चलना जा रहे था की किसी को, तो तो दोस्तों, अभी जो आपने वीडियो देखी, वो दो दिन की सर्जरी होने के बाद शूट की गए थी, आप लोगों ने देखा, कि पेश रहे हैं कितना वो pain feel करते थे उन्होंने सारी बाते इस वीडियो के अंदर आप लोगों को समझाई है और बताने की कोशिश की है अब मैं आपको ले चल सकता हूँ चार महीने बाद यानि कि आज की तारीक के अंदर आज है तारीक 19 जब यह मैं वीडियो record कर रहा हूँ आज ही इन्होंने अपना interview दियो है और चार महीने इन्हों को complete हो चुके है अब जो आप वीडियो देखने वाले हो उसके अंदर चार महीने हुए जैसा कि मैं थोड़े दैपहले बताया था कि चार महीने पूरा result नहीं आता है जो मैं आप लोगों को result दिखाने वाला हूँ आप चलते हैं अगली वीडियो पर सुनते हैं कि वो क्या बोल रहे हैं क्या नहीं और जब आप वीडियो देखोगे तो आप इस बात का ध्यान रखना कि वो पहले कैसे लगा करते थे और आज की तारिक में कैसे लगते हैं आप मनी मन में सोचना की पहले क्या एज थी और अब क्या एज लग रही है और इज में कितना डिफरेंस आ गया है कितने छोटे हो गया एज में वह आप कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे कमेंट करके प्लीज जरूर बताना तो चलिए चलते हैं कि यह है हमारे साथ आज असलम जी जो कोटा राजिस्थान से हैं और ठीक हमने चार मेने पहले इनकी सजरी की थी आज इनका अच्छा घासा रेजल्ट आ गया है तो हम जानते हैं असलम जी से के डिवरिंग दा सजरी आपको कैसा फील हो आता है दर्द वगरा का और अब कैसा लग रहा है असलम जी बताएंगे इसा कोई खास भी से दर्द निवास है बिल्कुल नॉर्मल से जो होता है मामुली चीटी चैसे से चलती है कि पाकिया सब्सक्राइब काफी अच्छा मैसूस कर रहा हूं है बहुत अच्छी मेरे ग्रोथ हुली है मेरे बिल्कुल भी कुछ सब्सक्राइब कर दिए तो उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया था लेकिन यहां ने जो है देखके नहीं कर देंगे बिल्कुल तो नोने फिर मेरे डाडी के भी बाल लिये और पीछे के विन ने दो दिन तक मैरे शर्जीर की करीव 15 गंटे तो अब रिजल्ट आप देखी रहें काफी बढ़िया मेरे को अच्छा मैसूस होला है और लोगों का भी बहुत अच्छा मिजे मिल रहा है जो भी अब जिनोंन तो अब थोड़ा पीछे का अलका रहे तो अभी सामने कहा है कि पीछे जड़े डीप में होती है नसे अंदर होती है तो वह बिल्कुल भड़ जाएगा वाकि बट आगेगा तो एकदम आपके सामने रिजल्ट बहुत अच्छा बहुत बढ़िया रिजल्ट आया देखिए हमन जानी वाकिए कि चार महीन ही हुए और इनका ओवर लुक आपको मैं यहां पर साइड में दिखाऊंगा इनकी पहले ही अभी बहुत अच्छा लग रहा है इनका लोग पूरा चेंज वगाई यंग हो गये दस साल पीछे हैं अपकी चली है सलम जी बहुत-बहुत शुक्रिय दोस्तो आप सब लोगों ने पूरी वीडियो देख लिया है चार महीने जाता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें कि चार महीने में किसी बेंदह का पूरा रिजल्ट आता है 4 महिने में इन्हों का जितना result आया है काफी अच्छा है मेरे तो 4 महिने में इतना result भी नहीं आया था 4 महिने में मैं गंजा ही हुआ करता था अब आप इस लीग वीडियो को लाइक कर दें अगर जो आपको अपना head transplant करवाना इस ही क्लिनिक की अंदर जिन्हों के अंदर इन्हों ने करवाया था तो मैंने अपना नंबर स्क्रीन पर दिया हुआ है दिल्ली के अंदर मैं आप लोग का हेड ट्रांस्प्रांट इस क्लिनिक के अंदर करवा दूँगा केवल 15 रुपे पर ग्राफ्ट इन्हों की कॉस्ट रहेगी ठीक है डॉक्टर साब खुद आपका हेड ट्रांस्प्रांट करने वाले हैं यहाँ पर उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है पसंद आई है तो लाइक कर दो चैनल को सब्स्क्राइब कर दो और उसका ओल नोटिफिकेशन का बैल आइकन बे दबा दो और मैंने अपने चैनल बहुत सारी वीडियोस अप्लोड की है 280 के अराउंड उन वीडियो को भी जाकर आप चैनल पर देख सकते हैं मैंने बहुत सारी लोग के हेल्प की है उनके बालो को वापिस लाने के लिए हेड ट्रांस्प्लांट के दुआरा तो चलिए मिलेंगे अगली वीडियो के में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर